नमस्कार दोस्तों लाल किताब के 11 अच्चू को पाए जीवन की हर परेशानी और समस्या से छुटकारा दिलाएंगे वीडियो पसंद आए तो लाइक सरूर कर देना नमबर एक घर में मूर पंक रखने से सुक समरती और तरक्की आती है किसी की कुंडली में राहू दोस है तो उसकी सिराने मूर पंक अवश्य रखें नमबर दो अगर कहीं आपका धन फस गया है तो उसे निकालने के लिए नारियल में शक्कर भर कर पीपल के नीचे दबा दें तावे की लोटे में सूखी मिर्च के पांच दाने डाल कर सूरिया को जल अर्पित करें नमबर तीन पहले लड़के के पहले दान को तूटने पर नीचे कभी नहीं गिरने देना चाहिए इसको चांदी की डिपी में रखकर घर में सम्हाल कर रखें घर में धनकी तंगी कभी नहीं होगी नमबर चार विवा में विलंब हो रहा है तो नहने के पानी में केसर डाल कर नहना शुरू करतें विवा जल्दी हो जाएगा नमबर पांच अगर आप चाहते हैं आपके घर में कोई बीमार ना हो और नजर ना लगे तो अपने में गेट के सामने वाली चगए को प्रति दिन साप पानी से धोएं नमबर छे बैडरूम में कपूर की टिकिया जलाने से पती पतनी का एक तूसरे पर शक दूर होता है और प्रेम बढ़ता है नमबर साथ अगर मरीज ठीक नहीं हो रहा तो उसके सिराने कुछ सिक्के रख दें और इन्हें जमादार को देते रहें बीमारी जल्दी ठीक हो जाएगी नमबर आठ घर के मुख्य द्वार पर लाल रंग का रिवन बान दें ऐसा करने से घर को कभी नजर नहीं लगती कभी भी पैसे की कमी नहीं होती नमबर दस आर्थिक तंगी है या भागे साथ नहीं देता तो नहाने की पानी में थोड़ी हल्दी डाल कर नहाने से बिगड़े काम बनने लगते हैं नमबर ग्यारा पती पत्नी में हमेशा अनबन रहती है तो मंगलवार के दिन मसूर की दाल किसी हनुमान मंदिर में दान करें जानकारी पसंद आई हो तो लाइक शरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लें धन्यवारा